तुस दिक्खा करदे न्यूज अठारह jammu kashmir लद्दाख हिमाचल दा खास डोगरी कार्यक्रम। और जि'यां कि तुहानू पता है कि पूरा देश महात्मा गांधी हुंदी इक सौ चरुंजवीं जेह्ड़ी जयंती ओह् मनाई जा करदी ऐ और पूरे देश भारत वर्ष बिच जेह्ड़ी मनोआ करदी ऐ। और इ'यां गै अगर गल्ल करचै ते देश दे प्राइम मिनिस्टर कोला लेइयै पूरे भारत वर्ष दे जिन्ने बी तमाम लीडर न ओह् उ'नेंगी श्रद्धांजलि देआ करदे, उ'नेंगी याद करा करदे न। और इ'यां गै अगर द'ऊं ध्याड़ें दी गल्ल करचै ते कल बी ध्याड़ा जेह्ड़ा ऐ ओह् मनाया गेआ। और अगर भारत सरकार दी गल्ल करचै बक्ख बक्ख कार्यक्रम कीते गे न और इस्सै चाल्ली jammu kashmir दे बिच बी जेह्ड़े न ओह् बक्ख बक्ख कार्यक्रम आयोजित कीते गे न। और अज्ज दे ध्याड़े बी जेह्ड़े न कार्यक्रम जेह्ड़े न ओह् चला करदे। साढ़े कन्नै डिप्टी कमिशनर सांबा और चीफ एजुकेशन ऑफिसर सांबा बने दे न। और अज्ज केईं जरूरी कार्यक्रम जेह्ड़े न तुस मन्नी सकदे हो कि जिले च होआ करदे न और उ'नें जा करदे न। केह् कुछ कार्यक्रम कीते गे न कल्लै दे ध्याड़े और अज्ज दे ध्याड़े केह् होने जा करदे, साढ़े कन्नै डिप्टी कमिशनर सांबा होर बने, उं'दे कन्नै अस गल्ल करने आं। सर, क्या क्या कार्यक्रम जो कल के दिन किए गए और आज प्रशासन क्या करने जा रहा है?
देखिए, कल स्वच्छता ही सेवा में एक अक्टूबर को पूरी कंट्री में जगह जगह इवेंट्स हुए और साफ सफाई जो अपने परिसर की थी, आसपास की थी, जितने भी विभाग थे सभी लोगों ने अपने अपने ऑफिसेज को क्लीन किया। और उसके अलावा जितने भी ग्राम पंचायतें हैं वहाँ पे एक्टिविटीज़ हुई और जितने भी म्यूनसिपल कमेटीज़ थी स्पेशल सैनिटेशन कैंप्स जो है आयोजित किए गए। मेन जो फोकस था वो ये था कि लोगों की इन्वॉल्वमेंट हो, पब्लिक इन्वॉल्वमेंट हो, because साफ सफाई विदाउट पब्लिक इन्वॉल्वमेंट नहीं हो सकती। जब तक लोगों में, और ख़ास तौर से अब जबकि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण में पूरा jammu kashmir यूटी जो है मॉडल डिक्लेयर हुआ है, हमारे पास एम आर एफ फैसिलिटीज़ हैं, हमारे पास कंपोस्ट पिट्स हैं, तो क्यों अब वापस हम लिटर करें अपने गलियों को, अपने नालों को? तो ये एक अपराध भी है। इसके बारे में भी हमने लोगों को बताया है कि ओपन लिटरिंग एक अपराध है और ओपन में लिटर ना करें। अगर आप प्लास्टिक कहीं देखते हैं उसको नियरेस्ट डस्टबिन में डाल दें, डस्टबिन में नहीं भी डाल सकते तो कहीं ऐसी जगह पे इकट्ठा करें ताकि उसको प्रॉपरली मैन्युफैक्चरिंग जो हमारा रिसाइकलिंग फैसिलिटी है वहां तक पहुंचाया जा सके। तो इसके लिए कल पूरे डिस्ट्रिक्ट सांबा में जगह जगह ये कार्यक्रम आयोजित हुए। ग्राम पंचायत त्रिंडी ब्लॉक रामगढ़ में हमने पार्टिसिपेट किया। उसके बाद बड़ी ब्राह्मणा का जो म्यूनिसिपल पार्क है उसमें स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के सहयोग से काफ़ी स्कूल के बच्चों ने हिस्सा लिया और जगह जगह ऐसे इवेंट्स आयोजित किए गए। आ, लेकिन ये भी बात सही है कि स्वच्छता सिर्फ एक दिन का काम नहीं है, ये तो डेली एक रूटीन का काम है। इसलिए एक अवेयरनेस जनरेट की गई है सभी लोगों में ताकि हमारे ऑफिसेज साफ हों, हमारी जो सड़कें हैं वो साफ हों और आप जितने भी पब्लिक प्लेसेस हैं वो साफ रखे जाएं। आज महात्मा गांधी जी की जन्मतिथि है और महात्मा गांधी जी की जन्मतिथि को गांधी जयंती के रूप में हम लोग मनाते हैं। इसके लिए आज से ही नहीं बल्कि पिछले पूरे महीने से कुछ न कुछ एक्टिविटीज चल रही हैं।
पेंटिंग कॉम्पिटिशन चल रहे हैं, सिंपोजियम चल रहे हैं, पीस मार्चेस, शांति यात्राएं चल रही हैं। एक शांति यात्रा जो पुंछ से स्टार्ट हुई थी वो डिस्ट्रिक्ट सांबा में सत्ताईस सितंबर को आई और यहाँ से प्रस्थान होते हुए जम्मू की तरफ बढ़ी है। आ, ये सारी की सारी जो एक्टिविटीज़ हैं ये पंद्रह बीस दिन से जो चल रही हैं, इसका मकसद यही है कि हर गांव तक, हर जगह तक पहुंच के, हर बच्चे तक पहुंच के महात्मा गांधी की लाइफ का जो मैसेज है उसको फैलाया जाए। और जो महात्मा गांधी का मैसेज शांति का है, अहिंसा का है और हमारे देश को आज़ाद करने में जो रोल है वो कहीं ना कहीं अभी भी हमें और आगे वाली युवा पीढ़ी को ये याद करने की आवश्यकता है। और महात्मा गांधी का सच्चा ट्रिब्यूट वही होगा जब हम महात्मा गांधी की टीचिंग्स को अपनी लाइफ में उतारें और वैसा बिहेवियर जो है, वैसा आचरण हम अपनी लाइफ में लें। तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
लोकें दा कनेहा सैह्योग लब्भा करदा ऐ खासकर इ'नें दोनें कार्यक्रमें गी लेइयै?
आ, बहुत अच्छा सपोर्ट है, पब्लिक पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा है। जहाँ जहाँ पे भी एक्टिविटीज़ हुई हैं सभी लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों को ये रियलाइजेशन है कि अब सिर्फ घर ही साफ रहे उतना ही काफ़ी नहीं है, हमारा परिसर साफ रहे, आंगन साफ रहे, बाहर की सड़क साफ रहे, हमारी नाली साफ रहे। और इस तरीके से जो अवेयरनेस लोगों में जनरेट हुई है, आ, लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा है। रूरल एरियाज में भी काफ़ी पार्टिसिपेशन, कल हम जब गांव में गए थे तो हर घर से लोगों ने पार्टिसिपेट किया और ये अवेयरनेस लोगों में है कि अब साफ सफाई रखनी है। अब थोड़ा सा हमारा जो प्रशासन का इसमें ये रोल रहता है कि वेस्ट सेग्रीगेशन पे ध्यान दिया जाए कि प्लास्टिक वेस्ट और कंपोस्टेबल डिग्रेडेबल वेस्ट जो है मिक्स ना हो, और उसके बाद कहाँ पहुँचाना है, कैसे उसको वेस्ट को आगे प्रोसेस करना है, इसके बारे में भी जागरूकता फैलाई जाए, ताकि वो वेस्ट जो सैनिटेशन ड्राइव्स हैं ये महज एक फॉर्मेलिटी ना रहे, बल्कि वो सच में एक जगह जो है फ्यूचर के लिए सस्टेनेबली साफ रहे। तो ये कोशिश है।
जिले बिच एह् ड्राइव क्या अग्गें बी कंटिन्यू रौह्ग? क्या ऐसे दिशा निर्देश जेह्ड़े अधिकारी ने, खासकर डिपार्टमेंट ने, उ'नें दित्ते गेदे थुआढ़ी बक्खी दा?
देखिए, हर ग्राम पंचायत में डोर टू डोर कलेक्शन के लिए व्हीकल्स हैं, गाड़ियां हैं। अब लोगों से ये अपील है कि जब गाड़ी आए उसी को अपना वेस्ट दें। जहां तक कैंपेन्स की बात है, कैंपेन ये सतत प्रक्रिया है। साफ सफाई हर, जैसे मैंने कहा कि एक दिन का काम नहीं है, डेली का रूटीन का काम है। तो इसमें हमेशा पब्लिक पार्टिसिपेशन की एक्सपेक्टेशन हमें रहती है। और जैसे ही कहीं पे बीच में लगे कि थोड़ा सा ये मोटिवेशन कम हो गया है, दोबारा से ऐसी ड्राइव्स करके फिर से कोशिश की जाएगी कि पूरा डिस्ट्रिक्ट में जहां पे भी लेगेसी साइट्स हैं उनको क्लियर करा जाए और एक ब्यूटीफुल सांबा की तरफ हम लोग बढ़ें।
खासकर दिक्खेआ जा करदा कि जिला प्रशासन सांबा जेह्ड़ा ऐ कि ओह् स्कूली बच्चें गी इन्वाल्व करा करदा, केह् कुछ मकसद ऐ एह्दे च?
देखिए, स्कूल के बच्चों को इन्वॉल्व करने का पीछे के मेरे को लगता है दो रीजंस हैं। पहला रीज़न ये है कि जो डेडिकेशन और जो सिंसेरिटी हमारे स्कूल के बच्चों में रहती है, आ, वो मैसेजेस जो है उसका इम्पैक्ट लॉन्ग रहता है, वो सिर्फ एक दिन का आ, जो इम्पैक्ट नहीं रहता, बल्कि एक आ, पूरा बच्चे के माइंड पे जो असर पड़ता है। और यही वो एज है जहाँ पे हम बिहेवियर को इम्प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि इस time this is the budding time, और किसी भी uh, काम को अगर करना है, कोई बिहेवियर चेंज करना है, तो यंग जनरेशन को अगर बिहेवियर इम्प्रूव किया जाए तो वो एक अच्छे सिटीजन के तौर पे बाहर आते हैं। और दूसरा ये रहता है कि जो हमने uh, जितनी भी ड्राइव्स करते हैं और स्कूल के बच्चों के साथ करते हैं, तो उसमें बच्चों का उत्साह बहुत रहता है, उससे हमें भी एनर्जी मिलती है। तो जितने डेडिकेटेडली बच्चे हमने देखा है सैनिटेशन ड्राइव्स में पार्टिसिपेट करते हैं, उससे हमें भी काफ़ी एनर्जी मिलती है और इसलिए हम कोशिश करते हैं कि स्कूल के बच्चों का पार्टिसिपेशन हो।
इ'नें दोनें ध्याड़ें गी लेइयै लोकें गी केह् सनेहा ऐ सांबा जिले दे?
आ, लोगों से हमारा आ, यही आग्रह है कि आगे भी ये आ, अपने आसपास के परिसर को साफ रखें, पार्टिसिपेट करें और कहीं पे भी प्लास्टिक जो है वो लिटर ना करें, कूड़ा बाहर ना फेंकें। कोशिश ये करें कि कंपोस्टिंग होम कंपोस्टिंग हो सकती है और प्लास्टिक जो आपकी गाड़ियां आती हैं, चाहे वो म्यूनसिपैलिटी की गाड़ी हो, चाहे ग्राम पंचायत में डोर टू डोर कलेक्शन हो, उसको टाइमली आप उसी को दें, जो भी आपके घर कलेक्ट करने आए उसी को दें और सेग्रीगेटेड करके वेस्ट दें, मिक्स करके ना दें।
शुक्रिया सर।
Thank you.
एह् साढ़े कन्नै बने दे डिप्टी कमिशनर सांबा अभिषेक शर्मा और इ'नें बी गलाया ऐ कि अस बी लोकें कोला सैह्योग मंगा करने और लोक साढ़ा सैह्योग करन जिले गी साफ सुथरा रक्खने ताईं और जेह्ड़ा कूड़ा ऐ गंद ऐ ओह् घरा कोला बाहर नेईं सुट्टन। तुस गड्डियां लाई गेदियां ग्राम पंचायतें च एह् दिशा निर्देश दित्ते गेदे अधिकारियें गी, ते तुस कूड़ा जेह्ड़ा कचरा ऐ ओह् ग्रां चा घरें घरें चा चुक्को। और उ'नें एह् बी गल्ल गलाई ऐ कि एह् दोए ध्याड़े जेह्ड़े न ओह् जि'यां पूरे भारत वर्ष च मनाए जा करदे न, इ'यां गै जिला सांबा च मनाए गे न और केईं अवेयरनैसां जेह्ड़ियां न ओह् कीती गेइयां। इस सिलसिले बिच अगर बजारें दी गल्ल करचै जां गली कूचे दी गल्ल करचै जां ग्राएं दी गल्ल करचै ते साफ सफाई दा पूरा जेह्ड़ा ध्यान रक्खेआ जा करदा और प्रशासन जेह्ड़ा ऐ ओह् लोकें दा सैह्योग मंगा करदा और चांह्दा कि लोक साढ़े कन्नै रलियै चलन, साफ और सांबा जिले गी साफ सुथरा जेह्ड़ा ऐ ओह् बनाया जा। न्यूज़ एटीन jammu kashmir लेई सांबा थमां मैं श्याम सुंदर।
News eighteen ground report programme तुंदा स्वागत है। तुसें सनाई ओड़चै इसलै अस मुखर्जी चौक कठुआ दे बिच पुज्जे दे और दूए पास्सै तुसें पता है कि अज्ज गांधी जयंती दा ध्याड़ा जेह्ड़ा जन्मदिन मनाया जा करदा बड़े जोर शोर कन्नै एह् पूरे देश भर च। जिला कठुआ दी गल्ल करिए ते इत्थै बी बाईसाइकिल फॉर चेंज जेह्ड़ा ग्रुप है, इक साइकिलिस्ट जेह्ड़े न ओह् अज्ज इकट्ठे होए न और छोटे छोटे बच्चे, स्कूली बच्चे बी जेह्ड़े उ'नें इस, इस रैली दे बिच हिस्सा लिया। रैली जेह्ड़ी स्पोर्ट्स स्टेडियम कोला शुरू होई और मुखर्जी चौक दे बिच जेह्ड़ा इसलै प्रोग्राम चला करदा। साढ़े कन्नै साथी जेह्ड़े जुड़ा करदे, इ'नें पुछदे कनेहा प्रोग्राम आ और केह् सनेहा जेह्ड़ा इत्थूं अज्ज दित्ता गेआ। जी सर, केह् नाम तुं'दा? और
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਨਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੈ। ਅਸੀਂ bicycle for change club Kathua ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੈਲੀ ਸੀ ਸਾਡੀ, ਇਹ ਅ, ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਵਸ ਦੋ ਅਕਤੂਬਰ ਤੇ ਲਾਲ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਵਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਕਨਵੇ ਕਰੇ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸਾਰੇ ਸੋਸਾਇਟੀ ਕੀ, say no to single use plastic। ਤੇ ਬਾਈਸਾਈਕਲ ਦਾ ਹੀ ਯੂਜ਼ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਇਸ ਕਾਰਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਫਿਟ ਮਾਈਂਡ, ਫਿਟ ਬਾਡੀ ਤੇ ਫਿਟ ਨੇਸ਼ਨ ਜੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਹੀ ਸਾਡੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਅੱਗੇ ਵਧੇਗੀ। ਫਿਟਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਟੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਟੂਵਰਡਸ ਆਵਰ ਨੇਸ਼ਨ।
ते उसी लेइयै एह् एह् कोई पैह्ली बार नहीं कीता असीं प्रोग्राम, असीं लास्ट टाइम बी कीता सी, उस तो पैह्ले बी असीं बाईसाइकिल चलाइए पूरे कठुआ गी इक संदेश दिन्ने आं कि अपने बच्चें गी फिट करो। अब सारे लोकां गी फिट होना चाहिदा। इक फिट नैशनलिस्ट इक अच्छा पॉलिटिशियन बनेगा, इक अच्छा अफसर बनेगा ते इक अच्छा नैशनलिस्ट बनेगा। इहो संदेश असीं अज्ज बी दित्ता ऐ और अग्गें बी इस संदेश गी कंटिन्यू करांगे। जय हिंद।
बिल्कुल, बड़ी गल्ल बड़ी गल्ल अच्छी इ'नें रक्खी, इक सनेहा दित्ता है कि फिट इंडिया अगर रखना है ते कुतै ना कुतै सानूं अपनी सेह्तू दा बी ध्यान रखना बड़ा जरूरी ऐ। इक साथी होर जी सर, केह् सनेहा लेइयै निकले सर अज्ज?
सर, अस सनेहा जेह्ड़ा साढ़ा थीम ही, ओह् थीम ही "Say no to single use plastic"। असें बच्चें गी एह् साइकिल रैली दे तैह्त इक अवेयरनेस कैंपेन कीता ऐ, जेह्दे च बच्चें गी अवेयर कीता भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक केह् होंदा ऐ, ओह्दे नुकसान केह् न, ओह् किन्ना बड्डा थ्रैट ऐ साढ़े आने आह्ली जनरेशन आस्तै। ते जे अस उसी अवॉइड करना ऐ ते सानूं एह् अवेयरनेस ही नहीं चाहिदी, एह्दे पर एक्शन बी चाहिदा। एक्शन साढ़ी सरकार करग, साढ़े कन्नै मिलियै करग। जद तक अस हत्थ नहीं बधागे, सरकार साढ़ी कुछ नहीं करी सकदी। ते असें अपना हत्थ बधाया ऐ, असें बच्चें गी अवेयर कीता ऐ, क्योंकि बच्चे जेह्ड़े न उ'नें साढ़ा फ्यूचर जेह्ड़ा शेप करना ऐ, साढ़ा ही नहीं, साढ़े देश दा, साढ़ी धरती दा। क्योंकि एह् मसला जेह्ड़ा साढ़े देश दा नहीं ऐ, साढ़ी धरती दा मसला ऐ। सिंगल यूज़ प्लास्टिक जेह्ड़ा ऐ ओह् नॉन डिग्रेडेबल प्लास्टिक होंदा ऐ। उसी इक बारी जिसलै सुट्टी ओड़दे ओह् मुड़ियै डिग्रेड नहीं होंदा, जनरेशन आस्तै रौंह्दा ऐ। उसी अवॉइड करने आस्तै बच्चें गी असें अवेयर कीता ऐ भाई एह्दा यूज़ घट्ट कीता जाए जां एह्दा यूज़ बंद कीता जाए, प्राइमरली बंद करना ऐ। ते ओह्दे आस्तै असें बच्चें गी एंगेज कीता अपने कन्नै एंड बच्चें गी इक अल्टरनेटिव सोल्यूशन बी दित्ता असें। असें बैग्स बी बंडे जेह्दे कि जे बच्चे दे पेरेंट्स जा दे बाजार कोई शॉपिंग करन, ओह् बैग दा यूज़ करन, ना कि जेह्ड़े प्लास्टिक दे बैग्स जां कोई होर सिंगल यूज़ प्लास्टिक ऐ ओह्दा यूज़ करन।
इक गल्ल पुच्छांगे सर, कानून ते बनाई ओड़ी दी, jammu kashmir च बी पॉलीथीन बैन ऐ, पड़ोसी राज्य हिमाचल ऐ, उत्थै टोटली लोक घरा गै लेइयै निकलदे, साढ़ा इत्थै कल्चर नहीं आवा करदा, केह् आखगे?
सर, एह्दे च सरकार दी रिस्पांसिबिलिटी नहीं ऐ, अस लोक रिस्पांसिबल ऐ। सानू उ'ऐ में पैह्ले बी आखेआ, अस जद तक हत्थ नहीं बधागे सरकार कुछ नहीं करी सकदी। एह् सिटीजन ते गौरमेंट दा पार्टनरशिप कन्नै चलने आह्ला प्रोग्राम ऐ। अस पार्टनरशिप आस्तै त्यार ऐं, अस लोकां गी अवेयर करने आस्तै त्यार ऐं। थुआढ़े माध्यम कन्नै अस अपने एफर्ट गी होर अग्गें लोकां तक पहुंचाई सकदे आं। ते अस तुहानू बी रिक्वेस्ट करने आं, होर मीडिया आह्लें गी रिक्वेस्ट करने आं भाई एह्दी अवेयरनेस कैंपेन ऐ, एह् सिर्फ कठुआ ही नहीं, जम्मू नहीं, पूरे इंडिया च पूरे धरती पर चलाई जाए, ताकि सिंगल यूज़ प्लास्टिक जे हिमाचल ने इक एग्जांपल पैदा कीती ऐ पैह्ली, ओह्दे बाद जे एंड के दी पैह्ली एग्जांपल अस कठुए तो शुरू करगे एंड पूरे जे एंड के च फैलागे एंड इसी फिर अग्गें कदम बाय कदम अग्गें चलदे रौह्गे।
बिल्कुल, बड़ी गल्ल अच्छी इ'नें बी आखी ऐ कि इ'नें आखेआ कि शुरुआत जेह्ड़ी सानूं लोकें गी घरा गै करनी पौनी ऐ, तां गै अस इस जेह्ड़ी जेह्ड़ी मुसीबतां न इं'दे कोला बची सकदे आं। ताकि तुहानू पता ऐ कि जेह्ड़ा पॉलीथीन ऐ, सिंगल यूज प्लास्टिक ऐ जां दूआ पॉलीथीन ऐ, केड्डा बड्डा खतरा साढ़े आस्तै बना करदा ऐ आने आह्ले दिनें च। इक साथी होर जी सर।
नमस्कार जी, जि'यां कि तुस सुन सुना दे ही हो कि अज्ज दो बड़े महत्वपूर्ण मुद्दें उप्पर चर्चा होआ दी ऐ, ओह्दे पर एक्शन लिया जा दा ऐ। ओह् ऐ इक अच्छी वातावरण और अच्छी सेह्त। बाईसाइकिल फॉर चेंज क्लब ने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया अज्ज कठुए गी दे छोटे छोटे बच्चे जेह्ड़े ने ओह् अपने अपने साइकिल लेइयै अज्ज इत्थै आए दे हे और बड़ा इक लंबा पूरे शैह्र दा रूट कीता ते कन्नै आपूं बी एह् गल्ल अडाप्ट कीती ते कन्नै बाकियें गी बी सनेहा दित्ता कि अस सिंगल यूज़ प्लास्टिक जेह्ड़ी ऐ उसी अवॉइड करना ऐ और अपनी सेह्त आस्तै साइकिल गी अपने जीवन च लेआना ऐ। एह् बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा हा और मैं ज़रूर अपने माध्यम तो बी प्राइवेट स्कूल जिन्ने बी हैन ओह् उं'दे माध्यम तो बी आखना चाहांग कि बच्चे साइकिल गी अडॉप्ट करन। और कोविड च तुस दिक्खेआ होना, कोविड च बड़े सारे इक सर्वे बी होया कि साइकिल दी खरीद बड़ी होई ते साइकिल सेह्त आस्तै बड़ा अच्छा ऐ और साइकिल दे नाल नाल पर्यावरण जेह्ड़ा ऐ ओह् अच्छा बी रौंह्दा ऐ ते कन्नै सिंगल यूज़ प्लास्टिक गी अवॉइड करना ऐ। शुक्रिया।
बड़े सारे सनेहा लेइयै निकली इंदी टीम, बड़ा अच्छा लग्गेआ। इक साथी होर जुड़े। जी मोहन जी, केह् देखदे हो कि निक्का जेहा काफिले लेइयै निकले, अज्ज हजारें तब्दील होई गेआ, किन्नी खुशी होआ दी?
जी सर, बहुत बड्डी खुशी होआ करदी। जिस सपना जेह्ड़ा असें संजोया हा अज्ज कोला लगभग दो साल पैह्ले अपने साथियें कन्नै, मिगी लगदा ओह् मकसद जेह्ड़ा उद्देश्य ऐ ओह् पूरा होई गेआ। क्योंकि कुसै बी संस्था, संगठन जां कुसै बी क्लब दा जेह्ड़ा बेसिक उद्देश्य होंदा ओह् होंदा समाज दी बेहतरी आस्तै कम्म करना। ते तुसें लिखेआ कि असें पिछले लगातार त्रै साल होई गे सानूं लोकें च इक अवेयरनैस लेआंदे, चाहे ओह् पॉलीथीन दे खिलाफ अवेयरनैस दी गल्ल होए, चाहे नशे दे खिलाफ कोई मुहिम छेड़ने दी गल्ल होए, चाहे लोकें दी सेह्त गी प्रति सचेत करने दी गल्ल होए, असें म्हेशा गै दिन रात लोकें गी प्रेरित कीता। अस सिर्फ एह् साल दे लगभग लगभग कोई दिन ऐसा नेईं छोड़ेआ जिस दिन अस साइकलिंग, साढ़े साइकलिस्ट जेह्ड़े सवेरे उट्ठियै साइकलिंग करनी, ओह्दा मकसद इक्को ऐ कि लोकें गी सनेहा देना और ताकि ओह् अपनी सेह्त दे प्रति बी सचेत रौह्न, अच्छी सेह्त उं'दी तंदरुस्ती बने और शैह्र दा जेह्ड़ा वातावरण ऐ ओह् शुद्ध र'वै।
मोहन जी, दिक्खेआ कि पठानकोट दा, पंजाब दा बी लोक आए दे, किन्नी खुशी होई उसलै कि इत्थुआं सनेहा बाहर गया,
बहुत बेहतर सर, इक मासा हारा सनेहा कन्नै मासा हारा सनेहा दित्ता, क्योंकि जदूं दा असें क्लब बनाए दा सिर्फ साढ़े पठानकोट नहीं, लगभग साइकिल कम्युनिटी अगर पूरे हिंदुस्तान दी अगर गल्ल करचै ते बाईसाइकिल फॉर चेंज क्लब गी मिगी ऐसा लगदा नहीं कोई इसी जानदा नहीं होऐ। ओह् कैं नहीं, क्योंकि साढ़े कन्नै जेह्ड़ी टीम जुड़ी दी, साढ़े अमित होर, अपने मनिंदर होर, जां पूरे जिन्ने बी साथी ऐ, राहुल और अपने दीप होर, अरुण और मनिंदर, पूरे साइकिलिस्ट साढ़े सारे कोला कोई बी कार्यक्रम गी सफल करने आस्तै जेह्ड़े ओह्दे महत्वपूर्ण साथी न, जां साढ़ी जेके प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन होई गेई, होर जिन्ने बी साढ़े कन्नै लोक जेह्ड़े जुड़े जुड़े दे, उं'दा बड़ा सैह्योग रेहा सानूं, और रौंह्दा बी ऐ और अग्गें बी रौंह्दा।
बच्चे भी आए दे अज्ज छोटे।
और में तुहानू आश्वस्त करना अज्ज दे दिन पर कि एह् मुहिम, एह् कारवां इत्थै निं असें रोकी ओड़ना, एह् चलदे रौह्ना। ते वार्ड वाइज अस अपनी कमेटियां गठित करनियां ताकि इक काल पूरे शैह्र दे अंदर साइकिल ही साइकिल किट्ठे होई जान और लोक साइकिल दे प्रति प्रेरित।
ट्रैक दा सवाल हर बारी रौंह्दा।
बिल्कुल अस लगातार तुहानू शायद चेता होना कि अस हमेशा इ'यो डिमांड कीती बाईसाइकिल फॉर चेंज क्लब ने कि jammu kashmir दे अंदर साइकिलिंग ट्रैक होने चाहिदे, और इसी लेई अस लगातार अलग अलग फोरम पर मैमोरेंडम, ज्ञापन जिसे भेजे संबंधित सरकार गी। और बड़ी खुशी दी गल्ल ऐ जम्मू दे अंदर साइकिलिंग गी बढ़ावा देने आस्तै साइकिलिंग लेन जेह्ड़ा हून जेह्ड़ा प्लान बना करदा ओह्दे बिच होआ करदा। अस डिमांड करने आं।
कोई इस तरीके दा प्लान त्यार कीता जा ताकि साइकिलिस्ट साइकिलिंग करदे जिसलै करन, ओह् अपने आप महसूस करन।
बिल्कुल, बड़ा अच्छा सनेहा लेइयै इंदी टीम निकली। इ'नें बी आखेआ कि कुतै ना कुतै लोकें दा रुझान जेह्ड़ा आम लोकें दा साइकिल आस्तै होना चाहिदा। साइकिल दी तरफ लोक अगर जाङन तां अस एह् ग्रुप जेह्ड़ा दो चौं बंदे कोला शुरू होया और अज्ज हज़ारां दी तादाद च इत्थै जेह्ड़े जिले कठुआ दे कन्नै कन्नै पंजाब दे जेह्ड़े पठानकोट दा बी इत्थै बड़े सारे साइकिलिस्ट आए दे हे और इ'नें इत्थै चरण
स्कीम और सेवाओं के प्रति जागरूक करना, घर घर आयुष्मान कार्ड वितरित करना है। के सेवा पखवाड़ा का भाग भाजपा युवा मोर्चा की भी की जा रही जमकर तारीफ। किन्नौर में वाइब्रेंट विलेज कार्यक्रम के तहत राज्यपाल स्थानीय लोगों से बात कर बढ़ाया उनका हौसला।
ग्राउंड रिपोर्ट च तुं'दा क्लासेस यूनियन दी तरफों जेह्ड़ा इक मीटिंग दा आयोजन कीता गेआ ही ते काफी तादाद बी इत्थै जेह्ड़े न लोक पुज्जे न, उं'दे कन्नै गल्लबात करिए। तुहाडा नाम?
मैं professor Kalidas, general secretary, All India Backward Classes Union. आज का प्रोग्राम का मेन मुद्दा हमारे ओ बी सी के कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स का था। पहले भी हमने यहाँ एक मीटिंग की थी पिछले साल भी, दूसरी है यहाँ पर। ओ बी सी के अधिकार जो हैं jammu kashmir के अंदर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं दिए हैं। आया और कईयों ने तीन सौ सत्तर के हट, हटने के का बहाना बनाया। तीन सौ सत्तर हो तब भी ओ बी सी को jammu kashmir के अंदर अधिकार नहीं थे और तीन सौ सत्तर हटने का पैटर्न क्या है वो हमें पता नहीं चला है। प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि मैं मंडल रिपोर्ट लागू की है ना, उन्होंने पूरे देश के अंदर ओ बी सी की सेंसस करवाई है अभी। और वो बिल कब होगा? जब सेंसस होगी और उस होगी। ये एक बहुत बड़ा जुमला है जिसको हम कहेंगे कि दो हज़ार चौदह से लेकर आज तक जो जुमलेबाजी हुई, ये बिल कभी पास हो पास जो है ये इम्प्लीमेंट होने वाला नहीं है। ये अलोरमेंट है, ये हुआ है। तो हम गवर्नमेंट के आगे हमने जितनी कोशिश की, अपनी डिमांड्स रखने की कोशिश की, हमने रैलियां भी की इस स्टेट के अंदर। नेशनल कॉन्फ्रेंस की रैली करके हमने उनको बताया। दो तेरह सितंबर सेक्रेटरीट में उमर अब्दुल्ला से बात एक घंटा बात हुई। पी डी पी महबूबा मुफ्ती से आठ अगस्त दो हज़ार सोलह में बडगाम में ओपन दरबार में बात हुई, लेकिन किसी पॉलिटिकल पार्टी ने कोई बात नहीं की। सबसे बड़ी बात यह है कि पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के एब्रोगेशन के बाद भी किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ओ बी सी की रिजर्वेशन पर कोई स्टेटमेंट नहीं दी है। तो ये सबसे बड़ा ये एक फ्रॉड है जो ओ बी सी के नाम पर ये पॉलिटिकल पार्टियां जो है कर रही हैं। अब हम अब ये बंद कर गए हैं कि हम गवर्नमेंट से कोई डिमांड नहीं करते हैं, क्योंकि डिमांड करने का कोई फायदा नहीं है। डिमांड से उनसे करें जो कोई जो रिस्पेक्ट करते हैं, लोगों के वोट की रिस्पेक्ट करते हैं। इनको वोट की रिस्पेक्ट नहीं है, इसलिए ये लोगों को मिलना नहीं चाहते। यहाँ जो मनोज सिन्हा है, उसको ना जाने कितने हमने लेटर भेजे कि हमें मिलने का मौका दो, अभी तक नहीं मिला। ये जाने वाले भी हैं लेकिन मिला नहीं है। इसका मतलब ये है वो हमें सुनना नहीं चाहते हैं। इसका मतलब यही है कि jammu kashmir के अंदर या पूरे देश के अंदर जो जनरल कैटेगरी के काम हैं वो होते हैं, चाहे वो इंडियो अनड्यू हैं या जो भी उनको फायदा देना देना है। यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन दस परसेंट बिना किसी कमेटी के, बिना किसी कमीशन के उन्होंने पास कर दिया। अब वुमेन रिजर्वेशन जो है पास तो हुआ है लेकिन ये लागू होने वाली स्थिति में नहीं है। तो इस तरह का सिचुएशन बनी है। तो इसलिए हमने सोचा है कि हम सिर्फ और सिर्फ अपने लोगों को अवेयर करेंगे, उनको कहेंगे कि आप अपने वोट का सही इस्तेमाल करें, यही आपके पास हथियार है, इसी से आपको अधिकार मिलेंगे। और ये वोट जो है आप अपने लिए इस्तेमाल करो, अपने बच्चों के लिए इस्तेमाल करो और आने वाली जनरेशन के लिए इस्तेमाल करो। इसके लिए आपको फील्ड में उतरना पड़ेगा। जय हिंद, शुक्रिया।
अगर गल्ल कीती जाए ते केह्ड़े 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 अधिकार न जेह्ड़े हाले तक ओबीसी समाज नूं जेह्ड़े नेईं दित्ते गे?
देखो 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 जेह्ड़ा ओबीसी को मिलने वाला जो अधिकार है एज पर संविधान, वो मंडल कमीशन जो सताईस परसेंट है वो मिलना चाहिए था। जैसे कि बीपी सिंह सरकार जब गिरी तो बाकी स्टेटों में है जहां इन्होंने आई वाश किया है, यानी कि अगर हमको दिया है तो दो परसेंट दिया है, वो सिर्फ आई वाश है, जबकि हमारा हक सताईस परसेंट है, हमारी पॉपुलेशन बावन परसेंट है, तो क्या दे रहे हैं? जब ये यूटी बनी, यूटी का मतलब है जितने भी ऑर्डर हैं सेंटर के यहाँ प्रवेल होने चाहिए। अगर सेंटर में बिहार में सताईस परसेंट है, तमिलनाडु में सताईस परसेंट है, यहाँ क्यों नहीं? जहाँ कोई ओबीसी समाज कम है, या तो सेंसस करवा ले, जितनी हमारी परसेंट है उतनी ही दे दें। और इन्होंने लगे लगातार तीन साल से हम हमें बहानाबाजी और ट्रकालोजी का एक मेथड सरकार ने पढ़ा है कि हम आपको पंद्रह परसेंट दे देंगे, कभी कहते हैं सोलह परसेंट दे देंगे, लेकिन दे कुछ भी नहीं रहे हैं, जबकि हमारा हक जो है सत्ताईस परसेंट है। जब हमारी आबादी बवंजा परसेंट है तो सत्ताईस परसेंट देते इनको क्या है? इसीलिए जो सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं, अवेयर हो रहे हैं कि हमने इनको जवाब देना है, क्योंकि हमारा हक मारा जा रहा है। As per constitution of India जो राइट्स है वो हमें मिलना चाहिए।
इंडिया बैकवर्ड क्लासेस यूनियन।
साफ तौर ते ओबीसी समाज दे लोकें दा इ'यो आखना कि जेह्ड़ा बाहरी राज्य बिच जेह्ड़ा ओबीसी समाज नूं जेह्ड़ा रिजर्वेशन दित्ता जा करदा, jammu kashmir भी जेह्ड़ा ओबीसी समाज नूं जेह्ड़ा ओह् फायदा नेईं लब्भा करदा। इसीलिए अज्ज इक मीटिंग दा आयोजन कीता गया है और सरकार उप्पर एह् बी आरोप लगाए न कि काफी प्रकार सरकार की इस बारे दस्सी भी चुके न कि जेह्ड़ा ओबीसी समाज है उसी जेह्ड़ा रिजर्वेशन दित्ता गया ओह् बिल्कुल घट्ट है, उसी जेह्ड़ा जल्द तो जल्द जेह्ड़ा बधाना चाहिदा, पर सरकार जेह्ड़ा इस होर कोई ध्यान जेह्ड़ा नेईं दे करदी। न्यूज़ एटीन नेटवर्क लेई अरनिया तो दिनेश सूदन।
न्यूज़ अठारह दी ग्राउंड रिपोर्ट च इक बार फिर तुं'दा स्वागत ऐ। ते अज्ज अस तुसें दी अखनूर दी पलाएं आह्ला पंचायत च लिखी ओड़ां। मैं तुसें दस्सी ओड़ां कि स्वच्छता तरीक इक घंटा दे तैह्त अज्ज पलाएं आह्ला लोअर पंचायत बिच साफ सफाई अभियान चलाया गेआ। साढ़े कन्नै लोअर पलां वाला पंचायत दी सरपंच मैम ने, उं'दे कन्नै गल्ल करगे। जि'यां मैम इत्थै भारती सेना द्वारा स्वच्छ अभियान दे तैह्त साफ सफाई चलाई ऐ तुं'दी पंचायत बिच, कि'यां दिखदे हो इसी? और अज्ज भारती सेना दा आयोजन कीता गेआ।
कि'यां दिखदे ओ तुस इसी?
आओ स्वच्छता की ओर आगे बढ़ें। सपना साढ़े पूज्य बापू जी ने देखा हा ते उस सपने दी पूरा करने वास्ते अग्गें आए भारत दे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी। ते अज्ज पंदरां तरीक दा जेह्ड़ा तुसेंगी पता ऐ कि पूरा देश इकजुट होइयै इक घैंटे वास्ते दस तो ग्यारहां बजे श्रमदान करङन। ते बस उ'ऐ चीज़ जेह्ड़ी ऐ असें अपनी पंचायत बिच बी स्टार्ट कीती। अज्ज जेह्ड़ा जेह्ड़ा असें अपनी सब तो पैह्लें असें अपने पंचायत घर तो स्टार्ट कीता, उत्थूं दी साफ सफाई कीती। फिर असें बच्चे प्रोग्राम होर इफैक्टिव होई जंदा। बच्चे जेह्ड़े आने आह्ली आने आह्ली फ्यूचर जनरेशन ऐ ना, ते मिगी लगदा ऐ कि साढ़ा देश जेह्ड़ा ऐ ऑटोमेटिकली तरक्की जेह्ड़ी राह् ऐ ओह् पकड़ी लैनी ऐ उ'नें। अज्ज दा जेह्ड़ा इत्थै प्रोग्राम हा, एह् सिर्फ मेरी पंचायत बिच निं होएआ, पंचायत घर बिच निं होएआ कि सारे दुकानदारें बड़ी बढ़ी चढ़ियै एह्दे च हिस्सा लैता, पुलिस आह्लें एह्दे च बढ़ी चढ़ियै हिस्सा लैता, लोकें लैता, महिलाएं केह् कीता, अपनी जेह्ड़ी गलियां हियां घर दे अग्गें पिच्छें जिन्ना बी प्लास्टिक हा उसी सारा इकट्ठा कीता। ते इक बड़ा अच्छा मैसेज ऐ कि असें अपनी घर दी सफाई करना करना असें अपने देश दी बी सफाई रक्खनी चाहिदी, अपने ग्राएं दी बी सफाई रक्खनी चाहिदी। जेल्लै अस अपने ग्राएं दी साफ सुथरा रखगे ते साढ़ा देश जेह्ड़ा ऐ ओह् ऑटोमेटिकली साफ सुथरा होई जाना। में तुसें गी इक गल्ल होर एह्दे च ऐड करना चाह्ङ, जेह्ड़ा स्वच्छता अभियान ऐ, अज्ज कल सैकंड अक्तूबर जेह्ड़ा ऐ पूज्य बापू जी दा दिन ऐ, ते एह्कड़ा जेह्ड़ा असें अभियान चलाया ऐ, मिगी लगदा ऐ एह् सब तों बड्डी श्रद्धांजलि ऐ उ'नेंगी। अस सारे अगर एह् चीज़ ठानी लैगे कि असें अपने भारत दी प्लास्टिक मुक्त भारत बनाना ऐ, प्लास्टिक फ्री भारत बनाना ऐ, अग्गें पिच्छें असें गंदगी नेईं फैलानी ऐ, ते ओह् दिन दूर निं ऐ जेल्लै साढ़ा देश जेह्ड़ा ना इक मतलब साफ सुथरा देश बनी जाग।
जि'यां मैम कि तुं'दी पंचायत बिच जेह्ड़ा ई रिक्शा बी लाया गेदा ऐ, जेह्ड़ा कूड़ा करकट बगैरा चुनदा ऐ, ते ओह्दे लेई मैम तुस जि'यां बाकी पंचायतें आह्लें दे बाकी जेह्ड़े लोक न उ'नेंगी केह् आखना चांह्दे ओ साफ सफाई दे लेई?
दिक्खो, एह् चीज़ बड़ी बड्डी चीज़ निं ऐ, सिर्फ अपने मन दा इक ओह् ऐ। अगर अस अपना मन साफ करचै ना तां सारियां चीज़ां साफ होई जंदियां। असें कुसै दी मैसेज देने कोला बेहतर ऐ कि सब तों पैह्लें अस अपने आप तो स्टार्ट करचै। इ'यां गै सब तों पैह्लें असें अपनी पंचायत तो स्टार्ट कीता। साढ़ा ई रिक्शा ऐ, घर घर जंदा ऐ। ओह्दे बास्तै पैह्लें असें वार्ड सभाएं कीती, महिला सभाएं कीतियां, महिलाएं गी समझाया, क्योंकि महिला गै ना जेह्ड़ी अपने घर दी साफ सफाई करदी ऐ। ते लोकें दी थोह्ड़ी जेही पैह्लें केह् हा कि आदत निं ही अपना घर साफ करियै बाह्र जेह्ड़ा ऐ कूड़ा नैह्रें च गंद गुंद पाई ओड़ना। बट थोह्ड़ी गै उं'दे च जि'यां अवेयरनैस आंदी, जागरूकता आंदी, ते अज्ज लोक इन्ने होई गेदे न कि ओह् अपने घरा दा गंद जेह्ड़ा बाह्र निं सु'टदे ऐ। इ'यां गै में सारें गी इक मैसेज देङ, दिक्खो खास करियै महिलाएं दी, कि साढ़ी जेह्ड़ा किचन वेस्ट ऐ ओह् कोई ज़्यादा निं होंदा ऐ। किचन वेस्ट अगर अस अपने बच्चों दा खाना ऐ जां फ्रूट दे सब्जी दे छिलके न, गाएं दी जानवरें गी पाई ओड़चै जां ओह्दी इक खाद बनाई लैचै, ते ओह्दे कन्नै जेह्ड़ा ऐ गंदगी जेह्ड़ी फैलन लगी। और प्लास्टिक दी अस बार बार रीयूज करचै जां उस प्लास्टिक दी बेची ओड़चै, ते मिगी लगदा निं ऐ कि गंद जेह्ड़ा ज़्यादा दिन तक साढ़े अग्गें पिच्छें पेआ रौह्ग। ते में इ'यै आखूं कि प्लीज़ अपने घर दे कन्नै कन्नै तुस अपने अग्गें पिच्छें दी बी सफाई रक्खो, क्योंकि जित्थै सफाई होऐ ते आखदे ना उत्थै गै भगवान दा बी बास होंदा ऐ। ते इस्सै गल्ला असें एह् चीज़ अपने आप बिच थोह्ड़ी मन्नियै चलनी चाहिदी ऐ कि असें सफाई जेह्ड़ी ऐ ताइयें करा दे आं कि शायद अस जित्थै साफ सुथरा रखचै उत्थै भगवान साढ़े घर बिच आङन।
मैम, तुं'दे कन्नै बच्चे बी मौजूद न, बच्चे बी तुं'दे कोल खलोते दे न, इ'नें बच्चें गी केह् मैसेज देना चाहगे तुस?
दिक्खो जी, अज्ज में बच्चें दा thanks करना चाह्ङ, मैसेज ते देंग देंग पर बच्चें दा thanks करना चाह्ङ। सवेरे दे बच्चे साढ़े कन्नै सफाई अभियान च जुड़े दे न। में स्पैशली इंडियन आर्मी दा बी धन्यवाद करना चाह्ङ क्योंकि कल दी इंडियन आर्मी साढ़े कन्नै जुड़ी दी ऐ। जि'यां कि तुसेंगी पता ऐ इंडियन आर्मी बार्डर पर ते साढ़े लोकें दी सेवा करदी गै करदी ऐ, लेकिन ओह्दे कन्नै कन्नै जित्थै जित्थै असेंगी उं'दी जरूरत होंदी ऐ उत्थै करदी ऐ। मेरी मेन मार्केट बिच इक जगह बड़ी ज़्यादा डंपिंग लग्गी दी ही, अज्ज उं'दी मदद कन्नै असें ओह् सारी डंपिंग उठाई ओड़ी ऐ। और अग्गें लोकें दी एह् मैसेज देगे कि प्लीज़ जेह्ड़ा प्लास्टिक ऐ उसी उत्थै इकट्ठा ना करन। और में बच्चें दा बी धन्यवाद करना चाह्ङ और बच्चें दी इक मैसेज देना चाह्ङ कि बच्चे बच्चे गै साढ़ा फ्यूचर ऐ। अगर एह् बच्चे ठानी लैङन कि अस गंद ना पागे ना कुसै गी पान देगे ते कदें गंदगी जेह्ड़ी ऐ नेईं फैलन लगी।
में तुसें दस्सना कि अज्ज स्वच्छता ही सेवा दे तैह्त अज्ज इत्थै पलाएं आह्ला पंचायत बिच, लोअर पंचायत बिच अज्ज इत्थै साफ सफाई दा जेह्ड़ा में तुसें दस्सां कि बच्चें द्वारा, जे एंड के पुलिस द्वारा, इंडियन आर्मी द्वारा और पंचायत दे जेह्ड़े पंच, सरपंच, दुकानदार बगैरा, इ'नें सारे मिलियै अज्ज साफ सफाई बगैरा कीती। इ'नें बी मैसेज दित्ता सरपंच मैम ने कि अपने घर दी हर जगह दी साफ सफाई रक्खो, साफ सफाई रखगे ओह्दे कारण जेह्ड़ी बमारियां न ओह् बी दूर होङन। न्यूज़ एटीन लेई सुनील सिंह बाबू, अखनूर।